देखिए, देखिए कोई भी एक्सप्रेशन अगर y बराबर, अगर कोई y is the function of x हो, कोई एक्सप्रेशन लिखा हुआ है ऐसे, तो आप इसको डिफाइन जब डेरिवेट करते हैं तो क्या करते हैं, dy by dx करते हैं, और इसको अगर इंटीग्रेट कर दें तो आपको क्या मिल जाएगा, y। हमको क्या करेंगे, एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन लिखा होगा, एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन लिखा होगा और आपको Differential Equation फॉर्म करनी पड़ेगी। ज़रा समझने की कोशिश करो, जब आप एक बार इंटीग्रेट, जैसे मान लो एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दो तो ये आएगा ना, एक बार इंटीग्रेट करोगे तो क्या मिलेगा, डी डी एक्स, और एक बार इंटीग्रेट करने में एक कांस्टेंट आता है, दोबारा इंटीग्रेट करोगे तो एक और कांस्टेंट आएगा, जितनी बार इंटीग्रेट करोगे उतना ही कांस्टेंट आएंगे। तो यानी कि अगर आपको उतने कांस्टेंट हटाने हैं तो उतनी बार ही आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। ये कंसेप्ट क्लियर हो गया। किसी भी एक्सप्रेशन में, किसी भी इक्वेशन में, अगर एल्जेब्रिक जो भी लिखी हुई है, एल्जेब्रिक हो जो भी हो, और अगर आपको Differential Equation फॉर्म करनी है तो आपको उसके कांस्टेंट हटाने पड़ेंगे, पहली बात, और जितने कांस्टेंट होंगे उतनी बार डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। अब आपने कहा मान लिया कोई ऐसा इक्वेशन हो कि एक बार डिफ्रेंशिएट करने से ही दो कांस्टेंट हट जाएं, नहीं, आपको दो बार डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। क्यों भाई? आप जब उल्टा इसको इंटीग्रेट करके यहाँ पहुँचोगे तो अगर एक बार डिफ्रेंशिएट किया आपने और एक बार में कांस्टेंट हटा दिया, तो दो बार, अगर एक दो बार इंटीग्रेट करोगे दो कांस्टेंट आ जाएंगे ना, आपको दो कांस्टेंट चाहिए ना, तो जितने कांस्टेंट हो गए उतनी बार आपको, समझ में आई बात। इसको दूसरी तरीके से समझिएगा, किसी भी एक्सप्रेशन, किसी भी इक्वेशन जो कि x और y के टर्म में होगा, तो हम जानते हैं y is the function of x होता है, ठीक है, और आपको इसकी Differential Equation फॉर्म करनी है, मतलब वो इक्वेशन फॉर्म करनी है जिसका ये सोल्यूशन है, यानी कुल मिलाकर के Differential Equation का सोल्यूशन दे दिया उन्होंने। तो आप क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे और इसमें जितने कांस्टेंट होंगे उतने कांस्टेंट हटाएंगे, जितने कांस्टेंट होंगे उसको उतनी बार डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो कभी-कभी तो डायरेक्ट इक्वेशन लिखी होगी और कभी-कभी इक्वेशन बनानी पड़ेगी, ठीक है। जैसे हम एक्सरसाइज कौन सी है ये, NCERT exercise, NCERT कौन सी एक्सरसाइज है, 9.3। जैसे हम पहला क्वेश्चन लेते हैं इसका, <clears throat> देखिए क्या कह रहा है कि each of the following 1 to 5, क्या करो करो भाई, डिस्टर्ब होता है, 1 to 5 form the differential equation representing the given family of curves by eliminating arbitrary constants a and b। जैसे एक दिया है x upon a plus y upon b is equal to 1, ये किसका इक्वेशन है? अगर हमसे ये ना भी कहते कि इसमें कौन कांस्टेंट है तो हम जानते हैं ए और बी कांस्टेंट है। ये intercept form of the line है, ए बी चेंज होता रहेगा तो इक्वेशन बदलती रहेगी, इसलिए इसको कहा गया फैमिली ऑफ लाइंस, क्योंकि ए बी की वैल्यू चेंज होती रहेगी। चेंज मतलब वेरिएबल नहीं है, किसी एक लाइन के लिए फिक्स है, किसी एक लाइन के लिए ए और बी फिक्स हैं और एक्स वाई चेंज हो रहे हैं, ये होता है ना भाई। जब आप लाइन ड्रॉ करते हो, फिर समझिएगा, लाइन ड्रॉ करते हो तो ए बी फिक्स हो गया ना, लेकिन इस पॉइंट पर एक्स और वाई की वैल्यू अलग अलग होगी ना, इस पॉइंट पे कुछ और होगी, इसमें कुछ और होगी, इसमें कुछ और होगी, तो ए बी फिक्स हो गया, लेकिन एक्स और वाई की वैल्यू चेंज हो रही है। तो हमको इसका Differential Equation फॉर्म करना है। क्या तरीका होता है कि जितनी कांस्टेंट है उतनी बार इसको डिफ्रेंशिएट कर दो। कैसे होगा इसका कोई नियम नहीं है, कोई भी नियम नहीं है, आपका दिमाग जैसे चले वैसे करो इसको।
तो क्या फिर सर ए और बी को ही लेंगे क्या कांस्टेंट?
एक तो कहा है वन तो अपने आप हट जाएगा, वन कोई कांस्टेंट थोड़ी है, वो एब्सोल्यूट कांस्टेंट है, आर्बिट्रेरी कांस्टेंट। दो कांस्टेंट होते हैं ना, एक एब्सोल्यूट कांस्टेंट होता है, एक आर्बिट्रेरी कांस्टेंट होता है। तो देखिए differentiating equation one with respect to x, यानी एक्स का रेस्पेक्ट करते हुए सलाम डिफ्रेंशिएट करना, यही होता है मतलब, क्यों मतलब एक्स के रेस्पेक्ट में करना है। तो इसका क्या हो जाएगा वन अपान ए प्लस इसका क्या हो जाएगा one upon b d y by d x is equal to zero हो गया। अब इसके दो तरीके हैं, ऐसा करते हैं अगर दोबारा मैं डिफ्रेंशिएट कर दूं करूं एस इसी स्टेज पे, अगर यहीं पर इसको डिफ्रेंशिएट कर देता हूं, देखिए कर सकता हूं, ऐसा कुछ नहीं है, तो वन अपान बी चिपका रहेगा इसके साथ, ठीक है, इसकी वैल्यू जीरो हो जानी है, लेकिन कब, जब अकेला हो जाएगा, नहीं तो इसको बुलाएगा मम्मी देखो मार रहे हैं, तो इनको क्या करेंगे, पहले तो इसको हटा दो यहाँ से। तो हम चाहें तो इसको ऐसे लिख सकते हैं one, one upon b d y by d x is equal to minus का वन अपान ए, तो d y by d x की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का बी अपान ए हो जाएगा। अब इसको अगेन डिफ्रेंशिएट कर दो, अगेन डिफ्रेंशिएटिंग, अगेन डिफ्रेंशिएटिंग, तो क्या हो जाएगा ये d two y by d x square बराबर क्या हो जाएगा, जीरो हो गया, ठीक है। तो ये तरीका है आप एडॉप्ट करेंगे, ठीक है। अच्छा अगर इसी स्टेज पे आप डिफ्रेंशिएट कर देते तब भी हो जाता, वन अपान ए का क्या हो जाएगा जीरो, और वन अपान बी का क्या हो जाएगा one upon b d two y by d x square बराबर जीरो, वन अपान बी उधर जाके, तो दोनों तरीके हो सकते हैं, ठीक है। एक्चुअली वन अपान बी उधर नहीं जाता है, वन अपान बी और d two y by d x square multiply में लिखे हुए हैं, और मल्टीप्लाई में जब दो नंबर का मल्टीप्लिकेशन जीरो होता है तो कंसेप्ट क्या होता है, या तो वन अपान बी जीरो होगा या तो ये जीरो होगा। वन अपान बी जीरो है नहीं, इसलिए हम d two y by d x square को जीरो लिखते हैं, ठीक है। या यूँ कहिए बी को उधर ले जाओ जीरो हो जाएगा, ठीक है।
देखिए इसमें कितने कांस्टेंट हैं, दो, तो पहले तो आप ब्रैकेट खोल दीजिएगा, तो आएगा a square b square minus a square x square. देखो किसी भी इक्वेशन में कोई भी कहीं भी वैल्यू रखी जा सकती है। अब आप एक बार इसको डिफ्रेंशिएट करो, differentiating with respect to x क्या हो जाएगा इसका, two y into d y by d x is equal to इसका zero minus two a square x, यानी क्या आएगा two y d y by d x is equal to minus two a square x. पहुंचिए, हाँ अंदर ए गया है तो हो सकता है पावर चढ़ गई हो रास्ते में, ये हो गया। अब देखिए इसके दो तरीके हैं, अब देखो ध्यान से, एक तो एक मिनट, एक तो तरीका यह है कि टू ए को अकेला कर दो, अकेला करने मतलब एक्स को इधर ट्रांसफर कर दो और डिफ्रेंशिएट कर दो, थोड़ा खतरनाक बढ़ जाए, खतरनाकता बढ़ जाएगी इसकी ना, तो यहीं पे डिफ्रेंशिएट करो। अच्छा टू टू कट जाएगा ऐसे ही, differentiating with respect to x, again differentiating, again differentiating. कब तक डिफ्रेंशिएट करेंगे? जब तक कांस्टेंट ना हट जाए, नहीं, दो ही बार, दो कांस्टेंट हैं, दो बार डिफ्रेंशिएट करेंगे और एट लास्ट आपको कांस्टेंट को हटाना पड़ेगा। अच्छा यहाँ प्रोडक्ट लगेगा ना, फर्स्ट फंक्शन इंटू इसका क्या हो जाएगा, d d two y by d x square plus second function d y by d x, और वाई का क्या हो जाएगा, d y by d x is equal to इधर ए हो जाएगा, एक्स माइनस का ए, माइनस का ए हो जाएगा। थोड़ा सा इसको, इसको ऐसे लिख दिया जाए, वाई वाई डबल डैश चलेगा, प्लस वाई डैश का whole square is equal to minus का ए। देखिए इसके दो तरीके समझिएगा, या तो मैं इस ए की वैल्यू को उठा के यहाँ रख दूं तभी आंसर आ जाएगा, या तो इन दोनों को डिवाइड कर दूं, दोनों तरीके आपके पास हैं, यानी इन दोनों को डिवाइड करके ए को कैंसिल कर दूं, ये भी एक तरीका है, और या ए की वैल्यू उठा के यहाँ रख दें, दो तरीके हो गए। तो क्या करें, डिवाइड करें, डिवाइड कर दो, dividing equation one two and three, हमने टू एंड थ्री बोला है, टू बाई थ्री नहीं बोला है, किसी में किसी को डिवाइड कर सकते हो। बड़े वाले को ऊपर लिखेंगे, चूंकि यहाँ पर बड़े में एक्स ऊपर है तो इसको बड़ा लिखो, ये वाई वाई डैश लिखा हुआ है और divided by y y double dash plus y dash का स्क्वायर इज इक्वल टू, यहाँ पर माइनस का ए एक्स अपान माइनस का ए, ये ए कट गया ना, यहाँ क्या बचेगा, एक्स आएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो आएगा x y y double dash plus x y dash का square is equal to y y dash. सबको इधर ले आओ, तो आएगा x y y double dash plus x y dash का square minus y y dash बराबर जीरो। ये इक्वेशन हो गया। अब आप कहेंगे आप ये कह रहे हो कि इस इक्वेशन का ये Differential Equation है। नियम ये है कि अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो y की वैल्यू ये आएगी। अब आप कहें अच्छा बात जी अब सॉल्व करो, नहीं सॉल्व कर सकते आप, क्योंकि इसके अलग अलग मेथड्स हैं, वो मेथड फिलहाल आपके दायरे से दूर हैं, यहीं तक आप पहुंचो ठीक रहेगा। आंसर जरा टैली कर लो। देखो देखने से लगता है एक स्टूडेंट ने सोचा कि एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दें तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो गया जीरो। नहीं कर सकते ना, क्यों क्यों नहीं कर सकते? नहीं, क्यों ऐसा नहीं कर सकते? देखिए जब हम Differential Equation सॉल्व करेंगे ना, यानी इसको सॉल्व करके क्या निकालेंगे, y निकालेंगे। तो यहाँ पर अगर दो बार डिफ्रेंशिएट है तो दो बार इंटीग्रेट करना पड़ेगा, और तीन बार करोगे तो, तो तीन बार इंटीग्रेट करना पड़ेगा ना। तो जब अगर आप इस a को जीरो करने के लिए आकर आपने इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया तो कितनी बार डिफ्रेंशिएशन हो गया, तीन बार। तो अल्टीमेटली अगर आपको Differential Equation सॉल्व करनी पड़ेगी तो तीन बार इंटीग्रेट करना पड़ेगा, तो कितने कांस्टेंट आ जाएंगे, तीन। तो ये इक्वेशन आएगी नहीं, इसलिए जितने कांस्टेंट हो गए उतनी बार डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर मान ले एक बार में ही जीरो आ रहा होगा और हैं दो कांस्टेंट, तो रोको थोड़ा सा, तो रुक जाओ यार थोड़ा एक बार और डिफ्रेंशिएट कर लेते अभी ना जीरो हो भाई, तो उसको मना के किस तरीके से मनाओ उसको। ये हो गई इक्वेशन, इसमें कितने कांस्टेंट हैं, दो, ठीक है, ए और बी। तो आप क्या करें, इसको आप इसको पहले एक बार डिफ्रेंशिएट करते हैं, वाई वन लिखते हैं, चलेगा। तो क्या आएगा, three a e to power three x minus आएगा ना two b e to power minus का टू एक्स। समझ में आई बात? इसको एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है, वाई टू लिख दें, वाई डबल डैश जो भी आप लिखना हो, ये क्या आएगा, nine a e to power three x plus four b e to power minus का टू एक्स। एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दें, एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दें, ए बी कभी भी ख़त्म नहीं होंगे। तो कैसे ख़त्म किया जाए, हमको दोनों को साइमल्टेनियस सॉल्व कर लेते हैं, इसमें टू से मल्टीप्लाई कर दें, हम करेंगे क्या, ए की वैल्यू निकाल लेंगे और बी की निकालेंगे, उठा के यहाँ रख देंगे, यही एक तरीका हो सकता है, हैं एलिमिनेशन मेथड, तो वही करेंगे, वही एक तरीका ही है ना। देखिए multiplying equation two by two and solving two and three, write कर देते हैं, तो ये क्या बन जाएगा, two y one, two y one बन जाएगा। इसमें टू से मल्टीप्लाई किया है ना, तो क्या हो जाएगा, six a e to power three x minus का four b e to power minus का टू एक्स। अब दोनों को क्या करें आप, दोनों को ऐड कर दें तो ये कैंसिल हो जाएगा ना। अगले स्टेप पे नोट करेंगे आप, तो यहाँ क्या आएगा, y two plus two y one is equal to नौ छः पंद्रह, fifteen a e to power three x. अब देखो चूंकि हमको a e to power three x चाहिए, तो ऐसा करते हैं, यहाँ से ए नहीं निकालते हैं, हम a e to power three x ही निकाल लेते हैं। क्या निकलेगा, y two plus two y one upon fifteen. इसको नोट करिए जरा। आगे क्या करेंगे, <clears throat> एक बार इन देखो आप वन टू थ्री किसी को सॉल्व कर सकते हैं, आपको वैल्यू निकालनी और कुछ मतलब नहीं है, हम इन्हीं से निकाल रहे हैं। तो एक बार अब दोबारा क्या करें, इसमें मल्टीप्लाई किससे कर दें, इसमें कर दें थ्री से, और थ्री से कर दें, इन दोनों को सॉल्व कर दें। तो थ्री से करें क्या हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा three y one is equal to कितना हो जाएगा, nine a e to power three x minus का six b e to power minus का टू एक्स। इसमें आपने कोई मल्टीप्लाई किया नहीं, तो ये क्या हो गया, y two is equal to nine a e to power three x minus का प्लस का four b e to power minus का टू एक्स। ऐड करेंगे सब्ट्रैक्ट करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, बहुत लोग सब्सट्रैक्ट करते हैं तो ये सब्सट्रैक्ट नहीं होता है, काट दीजिए। यह क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा three y one minus y two is equal to minus का दस आएगा ना, माइनस का ten b e to power minus का टू एक्स। देखो हमारे पास b e to power minus two x है ना, तो डायरेक्ट निकालो यहाँ से। तो जब यहाँ से b e to power minus two x निकालो तो क्या आएगा, three y one minus y two upon minus का टेन। अब दोनों वैल्यू उठा लीजिए, एक ये वैल्यू निकल आई है और एक कहाँ निकली, ये निकली है, दोनों को उठा कहाँ रख दो, इक्वेशन नंबर वन में लिखो, पुटिंग दोनों values in equation number first, note करिए पहले, putting the values of, putting the values of किसकी, a e to power three x and b e to power minus two x in equation one. अच्छा ये काम और कर सकते थे, हम दोनों को ऐड कर देते उठा करके, a e to power three x plus a b e to power, और ये रिजल्ट आता, और ये इक्वल टू किसके हो जाता है, तो वो भी हो सकता था। तो यानी कि y बराबर ए ई टू पावर कितना है थ्री एक्स, कितना आएगा y two plus two y one upon fifteen, ये माइनस में आएगा थ्री, अच्छा प्लस भी कर सकते हैं ना हम, माइनस काउंट ले लो, तो आएगा y two minus three y one upon ten. अब इसको आप एलसीएम लेके सॉल्व कर लो, आंसर आ गया आपका। इसको एलसीएम लेके सॉल्व कर लीजिएगा, तो फिफ्टीन और टेन का एलसीएम क्या हो जाएगा, एलसीएम फिर थर्टी आएगा, हाँ थर्टी आएगा, हाँ सही बात है, थर्टी आएगा। तो ये टू आएगा, two y two plus four y one plus three y two minus nine y one, यही आएगा ना। तो थर्टी इधर ले आओ, तो thirty y is equal to कितना आएगा, टू फाइव वाई टू और माइनस का फाइव वाई वन, फाइव से डिवाइड कर दो तो आएगा y two minus y one is equal to six y, या इधर ले आओ तो y two minus y one minus six y is equal to zero. Answer देखो यही आ रहा है, हैं? अरे वाह, गुड लिख दो। नहीं कैलकुलेशन कभी कभी गड़बड़ हो जाता है ना, डी भी बना दो, ऐसा थोड़ी होता है, अपने लिए थोड़े लिखेंगे। देखिए क्वेश्चन सिक्स क्या कह रहा है, form the differential equation of the family of circles touching the y axis at origin. मतलब ये ऐसा सर्कल है जो वाई एक्सिस को ओरिजिन पे टच कर रहा है, यानी वाई एक्सिस इस सर्कल की क्या है, टेंजेंट है। अगर वाई एक्सिस टेंजेंट होगी तो टेंजेंट पे जो परपेंडिकुलर होता है वो ओरिजिन से पास होता है, ये हम जानते हो रेडियस होती है, तो सेंटर से पास होगा। तो यानी कि ये वाई एक्सिस को टच कर रहा है, ये एक्सिस होगी। अगर अब इस सर्कल का चेंज क्या होगा, रेडियस चेंज होगा ना। सर्कल ये भी हो सकता है, सर्कल थोड़ा बड़ा भी हो सकता है और बड़ा हो सकता है। तो सेंटर हमेशा कहाँ रहेगा, एक्स एक्सिस पर। तो अगर हम सेंटर मान लें ए कॉमा जीरो, रेडियस ए मान लें हम, तो सेंटर ए कॉमा जीरो आएगा ना। तो इसका इक्वेशन क्या आ जाएगा, एक्स माइनस ए का whole square plus y minus zero का whole square is equal to A square. पढ़ा है ना आपने, ये सर्कल का इक्वेशन होता है। फैमिली ऑफ सर्कल क्यों कहा, क्योंकि अगला सर्कल आपका ऐसा हो सकता है, ठीक है, सेंटर यहाँ कहीं हो सकता है, अगला और बड़ा हो सकता है। तो हमेशा सर्कल कैसा रहेगा, वाई को टच करता रहेगा और सेंटर हमेशा उसका एक्स एक्सिस पर रहेगा। तो आपका जो आर्बिट्रेरी कांस्टेंट क्या होगा, ए, किसी गिवन सर्कल के लिए ए कांस्टेंट है। तो इसको खोल दो तो क्या आएगा, x square plus A square minus two A x plus y square is equal to A square, A square कहीं घर है, इसको डिफ्रेंशिएट कर दो, तो यानी ऐसे कर दीजिएगा, x square plus y square is equal to two x, ऐसे लिख दो। अब इसको आप डिफ्रेंशिएट कर दो तो क्या होगा, two x plus two y d y by d x is equal to two A. अब देखिए अगर मैं दोबारा डिफ्रेंशिएट करता हूँ तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो। लेकिन दो बार डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते हम, हमें एक ही बार करना पड़ेगा। तो अब इसको हटाने का तरीका क्या होता है, इस टू ए की वैल्यू उठाइए और यहाँ पर रख दीजिए। तो putting the value of two A in equation number one, तो क्या हो जाएगा, x square plus y square is equal to two A की वैल्यू क्या हो जाएगी, अच्छा टू कट जाएगा ना, टू कट गया तो आप ए रख दीजिए, तो आएगा टू एक्स और ए की वैल्यू क्या है, x plus y d y by d x, बस।
तो ये ब्रैकेट खोल दीजिए आप उठा करके, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x square plus y square minus two x square minus two x y d y by d x is equal to zero. वैसे तो यही Differential Equation है, लेकिन आप चाहें तो इसको थोड़ा सा, अ, थोड़ा चेंज कर सकते हैं। ये नेगेटिव कॉमन ले लीजिएगा, माइनस से मल्टीप्लाई कर दो तो ये बन जाएगा two x y d y by d x, और ये देखिए ये माइनस का एक्स स्क्वायर आएगा तो प्लस का x square minus y square is equal to zero. तो दिस इज क्वेश्चन नंबर 6। सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। आपको लग रहा होगा वीडियो के बीच में आ गए, कपड़े बदल के आ गए, पहले तो दूसरी कुछ पहने हुए थे गंदा गंदा, नहीं अभी भी गंदा है लेकिन ठीक है। देखिए एक्चुअली में वही एक सिस्टम <clears throat> कि क्लास को पढ़ाते वक्त चूँकि हर एक क्वेश्चन तो डिस्कस नहीं होता, कुछ बच्चे अपने आप लगाते हैं, तो कुछ क्वेश्चन बच गए थे तो हमने सोचा उसको भी इसमें मर्ज करके आपके खिदमत में पेश कर दिया जाए। तो ये सेवेंथ क्वेश्चन उसमें है। देखिए सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि form the Differential Equation of the family of parabola having vertex at origin and axis along y axis, positive y axis. ठीक है, क्या बोल रहा है ये? कह रहा है एक पैराबोला है जिसका वर्टेक्स ओरिजिन पे है ऐसे और एक्सिस वाई एक्सिस है। आप जानते हैं इस प्रकार का पैराबोला होता है। फैमिली ऑफ पैराबोला क्यों बोला कि भाई ये ऐसा भी हो सकता है, ठीक है, ये कम ज़्यादा हो सकता है, ये पतला भी हो सकता है, ठीक है। तो इस पैराबोला का इक्वेशन होता क्या है, ये आपने 11th क्लास में पढ़ा होगा कि इक्वेशन ऑफ पैराबोला, इस प्रकार का जो पैराबोला होगा वो क्या होगा, that is x square is equal to four a y. तो यहाँ पर ए कांस्टेंट है, ठीक है। अब इस कांस्टेंट को आपको हटाना पड़ेगा। हटाने का तरीका क्या है, वही चूंकि एक कांस्टेंट है तो एक, एक बार इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिएगा तो क्या आएगा, differentiating with respect to x, with respect to x, तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन टू एक्स और यहाँ पर फोर ए और वाई का differentiation d y by d x. जैसा कि आप जानते हैं कि अगर एक कांस्टेंट है तो आप उसको एक बार ही डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, तो one time I have differentiated. इसके बाद इस कांस्टेंट को आपको ओमिट करना, हटाना है। क्या तरीका है, कैसे भी तरीके से आप हटा दीजिए साफ साफ। अच्छा एक बात देखिए, नहीं कुछ मत करिए, इसको इसको डिवाइड कर दो या यहाँ से फोर ए निकाल के यहाँ रख दो। तो बाई इक्वेशन 1 ऐसा करते हैं, डिवाइड नहीं करते, डिवाइड भी कर सकते हो। बाई इक्वेशन 1 फोर ए की वैल्यू क्या निकलेगी, एक्स स्क्वायर अपान वाई, और इस वैल्यू को उठा करके, यानी कैसे भी आपको कांस्टेंट को हटाना है, लेकिन डिफ्रेंशिएट एक बार ही करेंगे आप, ये पहली कंडीशन है। तो putting this value in equation 1, in equation 2, putting four a in equation 2, इसमें रख दो उठा करके, तो ये क्या आएगा, two x is equal to four A की वैल्यू क्या है, x square upon y d y by d x, y को इधर ले आओ तो two x y is equal to x square, इसको चाहो तो वाई डैश लिख सकते हो, तो ये इक्वेशन बन गई आपकी x square y dash minus two x y is equal to zero. तो ये आपका Differential Equation फॉर्म हो गई, इसको वाई डैश भी लिखा जा सकता है, ठीक है। This is the solution of seventh question. देखिए एट्थ क्वेश्चन क्या कहता है कि form the differential equation of the family of ellipse, ellipses having the foci on y axis and centre at origin. आप जानते हैं अगर किसी एलिप्स की जो फोकस है वो अगर वाई एक्सिस होता है तो एलिप्स ऐसे बनता है, इधर थोड़ा चपटा होता है और एक्स एक्सिस पे थोड़ा कम चपटा होता है, ठीक है, ये फोकाई होते हैं। अब देखिए जनरली हमें एक्स एक्सिस की जो लेंथ टू ए मानी जाती है और वाई की टू बी मानी जाती है, लेकिन जब उल्टा होता है तो कुछ बुक्स क्या करते हैं इसको टू ए मान लेते हैं, आप इसको टू बी ही मानो, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। तो इक्वेशन ऑफ एलिप्स क्या हो जाएगा, इक्वेशन ऑफ एलिप्स, आप एलिप्स का इक्वेशन वही लिखिए जो आपको याद है, x square upon a square plus y square upon b square is equal to one. Ellipse यही होगा, बस आप कंडीशन लिख दो कि b is greater than a, मतलब जो वाई एक्सिस है उसकी लेंथ टू बी है, इसको कहते हैं मेजर एक्सिस यहाँ पर, और एक्स एक्सिस की ये लेंथ टू ए है, ये माइनर एक्सिस। तो कुछ बुक्स क्या करती है इसको उल्टा कर देती हैं, ए को यहाँ कर देते हैं, ए को यहाँ कर देते हैं। आप मत करिए, यहाँ कंडीशन लिख दो कि बी की वैल्यू ऐसे बड़ी है। अब यहाँ चूंकि दो कांस्टेंट हैं ए और बी, तो ये आप मान लीजिए आपको कहीं ना कहीं से इन दोनों कांस्टेंट को हटाना है और केवल दो बार इसको आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो लिखिए differentiating equation one, differentiating equation one with respect to x, इसका क्या हो जाएगा two x upon a square plus two y upon b square d y by d x और वन का हो जाएगा जीरो। ये क्वेश्चन नंबर आ गया टू। एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दो, again differentiating with respect to x. अच्छा एक, एक चीज़ और, टू को आप अगले स्टेप में कैंसिल कर दीजिएगा, dividing by two. Again differentiating equation two with respect to x. तो देखिए यहाँ पर तो ये है वन अपान ए स्क्वायर और एक्स का डिफ्रेंशिएशन वन हो जाएगा और प्लस यहाँ पर वन अपान बी स्क्वायर और यहाँ है दो फंक्शन, एक फंक्शन है वाई और एक है d y by d x. हम d y by d x को अच्छा ऐसे लिखा ना दो, first function sorry first y है, फर्स्ट फंक्शन और d y by d x का differentiation d two y by d x square plus second function d y by d x, और वाई का करोगे तो फिर आएगा d y by d x, तो इसको आप लिख सकते हैं d y by d x का whole square is equal to zero. अब देखो ध्यान से कांस्टेंट कैसे हटे, हम यहाँ से वन अपान ए स्क्वायर निकाल सकते हैं, निकाल लो, और इसको फिलहाल ऐसे लिख दो, थोड़ा अच्छा लगेगा। One upon a square is equal to minus one upon b square. अब एक एक हटाते हैं, फिर देखते हैं कहाँ से आगे हटेगा। इसको लिख दो वाई और इसको लिख दो वाई डबल डैश और माइनस प्लस वाई डैश का whole square is equal to zero, नहीं इक्वल टू कहाँ लिख रहे हो। अब इस वन अपान ए स्क्वायर को उठाइए और इक्वेशन नंबर टू में पुट कर दो। Putting one upon a square, putting one upon a square in equation two. हम जरा ऊपर का पार्ट रब करेंगे, ठीक है। इक्वेशन टू को लिख सकते हैं x into one upon a square, और one upon a square value क्या हो गई आपकी, माइनस अपान में b square in bracket y y double dash plus y dash का होल स्क्वायर, और प्लस का ये तो लिखा ही हुआ है, plus y y dash upon b square is equal to zero. आपको साफ साफ दिख रहा है यहाँ बी स्क्वायर एलसीएम है, ले लीजिए एलसीएम, ये बी स्क्वायर हो गया एलसीएम, तो ऊपर क्या बचेगा, minus x in bracket y y double dash plus y dash का whole square plus y y dash is equal to zero. ये बी स्क्वायर उधर जाके जीरो हो जाएगा, यानी हमारा दो बार डिफ्रेंसिएशन भी हो गया और बी स्क्वायर भी हट गया, यानी पूरे कांस्टेंट हट गए। <clears throat> अब इसका ब्रैकेट खोल दो तो आएगा minus x y y double dash minus x y dash का whole square plus y y dash is equal to zero. This is our required differential equation. आप वाई डैश के टर्म में लिख सकते हो, आप चाहो तो इसको डी टू वाई या d y by d x भी लिख सकते हो, ठीक है। This is your answer. अब चूंकि ये भाई साहब बड़े हैं तो निगेटिव से मल्टीप्लाई कर दो, अच्छा लगेगा, तो आएगा x y y dash plus x y dash का whole square minus y y dash is equal to zero. This is your answer. ये डबल डैश है ना, गलती से एक डैश हो गया, आप चाहो तो इसको ऐसे लिख दो x y d two y by d x square, दो बार डिफ्रेंशिएट किया ना, चूंकि डैश लिखने की आपकी आदत नहीं है, प्लस एक्स ये क्या होगा d y by d x का whole square minus y into d y by d x is equal to zero. ये आपका रिक्वायर्ड Differential Equation है। क्वेश्चन नंबर नाइन लगभग एट्थ के बराबर ही है, लगभग एक जैसा है। लिखा है form the differential equation of the family of hyperbolas having the foci on x axis and centres at origin. यानी ये हाइपरबोला ऐसे बनता है, ये आपने एलेवेंथ पढ़ा होगा और ना पढ़ा हो तो उसका ज्ञान आप अर्जित कर लीजिए। और ये आपकी होती है ट्रांसवर्स एक्सिस, इसकी लेंथ टू बी थी, और यहाँ पर कॉन्जुगेट एक्सिस थी जिसकी लेंथ ये टू ए थी, ये टू बी थी, ठीक है। तो इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला जो आएगा यहाँ पर, इक्वेशन ऑफ हाइपरबोला, हाइपरबोला अतिपरवलय का समीकरण, ये आएगा x square upon a square minus y square upon b square is equal to one. जैसा कि एलिप्स में था वहाँ प्लस था, मेथड वही है, यहाँ दो कांस्टेंट ए और बी हैं और आपको दोनों को हटाना है। इसको डिफ्रेंशिएट कर दो with respect to x, differentiating with respect to x, इसका क्या हो जाएगा two x upon a square minus two y y dash. अब डिफ्रेंशिएशन आपका क्लियर होना चाहिए, क्लियर वो नहीं दिमाग से क्लियर है, मतलब बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। Upon b square is equal to one का जीरो, यहाँ से टू से डिवाइड कर दो तो x upon a square minus y y dash upon b square is equal to zero, ठीक है। अब चूंकि आपको दो बार डिफ्रेंशिएट करना है तो एक बार और डिफ्रेंशिएट कर दो, अगेन डिफ्रेंशिएटिंग, अगेन डिफ्रेंशिएटिंग, क्या आएगा यहाँ से one upon a square, x का वन हो गया, minus one upon b square, और यहाँ वाई वाई डैश का मल्टीप्लाई रूल लगेगा, तो फर्स्ट फंक्शन वाई और वाई डैश का y double dash plus second function y dash और वाई का फिर वाई डैश आएगा, तो ये वाई डैश का स्क्वायर होगा। अब देखो साफ साफ दिख रहा है, यहाँ से वन अपान ए स्क्वायर की वैल्यू निकालिए, तो यहाँ से वन अपान ए स्क्वायर की वैल्यू क्या निकलेगी, one upon b square in bracket b square y y double dash plus y dash का होल स्क्वायर। बस वहाँ साइन में यहाँ पर प्लस था, यहाँ माइनस हो गया, ठीक है। इस वैल्यू को उठाइए और इक्वेशन नंबर, अ, ये टू में पुट कर दीजिए, putting this value in equation number two, ठीक है। हम यहाँ लिखे दे रहे हैं टू हमारे पास यहाँ है तो टू को छोड़ देते हैं। Putting one upon a square, putting one upon a square in equation two. देखो टू है क्या आपका, x into one upon a square, तो इसकी वैल्यू क्या हो गई, upon b square in bracket y y double dash plus y dash का square is minus y y dash upon b square is equal to zero. आपको साफ साफ यहाँ भी दिख रहा है कि बी स्क्वायर यहाँ पर एलसीएम है, ले लो एलसीएम बी स्क्वायर, तो ऊपर क्या बचेगा, x in bracket y y double dash plus y dash का whole square minus y y dash is equal to zero. अब ये बी स्क्वायर साहब का क्या होगा, चूंकि यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो बी स्क्वायर चला जाएगा उधर, जीरो हो जाएगा, और ब्रैकेट खोल दीजिए उठा के, x y y double dash plus x y dash का whole square minus y y dash is equal to zero. अब चूँ आप चाहें तो अपनी भाषा में लिख सकते हैं एक्स वाई, आपकी जैसे आदत है, d two y by d x square plus x d y by d x का whole square minus y into d y by d x is equal to zero. This is your required differential equation. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने कांस्टेंट हैं आपको उतनी बार डिफ्रेंशिएट करना है और कांस्टेंट को हटाना है एन के एन प्रकरण जैसे भी आप चाहें। ठीक है, देखिए टेंथ क्वेश्चन क्या बोल रहा है, form the differential equation of family of circles having the centres on y axis and radius three unit. देखिए ये कह रहे हैं कि उन सर्किल का इक्वेशन निकालिए जिनका रेडियस थ्री यूनिट हो और एक्सिस जो उसका सेंटर वाई एक्सिस पे हो, मतलब सर्कल का सेंटर कहीं यहाँ पर भी हो सकता है लेकिन जो सर्कल खींचा जाए वो तीन सेंटीमीटर रेडियस का हो। सेंटर यहाँ हो सकता है लेकिन जो सर्कल होगा वो थ्री सेंटीमीटर रेडियस का होगा, यानी सेंटर कहीं भी हो सकता है। ठीक है, मतलब रेडियस फिक्स है, सेंटर वेरी हो रहा है। तो सेंटर का कोऑर्डिनेट हम क्या माने, जीरो कामा बी मान लिया हमने, ये चेंज होता रहेगा ना, मतलब किसी एक सर्कल के लिए बी कांस्टेंट है, किसी एक सर्कल के लिए, अलग अलग सर्कल के लिए चेंज होता रहेगा। ठीक है, तो हमने सेंटर जीरो कामा बी मान लिया और रेडियस जो आर है ना वो आपका थ्री सेंटीमीटर है। तो आप जानते हैं इक्वेशन ऑफ सर्कल जो होगा, इक्वेशन ऑफ सर्कल, तो आपने पढ़ा है इक्वेशन ऑफ सर्कल कि अगर किसी सर्कल का सेंटर एच कामा के हो और रेडियस आर हो, तो आपने पढ़ा equation x minus h whole square plus y minus k whole square is equal to r square, ये आपने पढ़ा है। तो अब रख दो value, x minus zero whole square plus y minus b whole square r square है nine, because radius is given nine. तो ये आप थोड़ा सा अच्छा लिख दो, x square plus y minus b का whole square is equal to nine, ये आपका इक्वेशन होगा। जानबूझ के हम लिख रहे हैं इसको, जानबूझ के इसका स्क्वायर हम खोल नहीं रहे, क्यों? अभी देखिए इसको चूंकि एक ही कांस्टेंट है तो एक ही बार डिफ्रेंशिएट करना है, तो differentiating with respect to x, differentiating with respect to x, एक्स स्क्वायर का टू एक्स, इस पूरे को आपने एक्स माना जिसका टू वाई माइनस बी, और इस, इस ब्रैकेट का करेंगे तो वाई डैश आ जाएगा बराबर जीरो। अब देखो ध्यान से, आप यहाँ से y माइनस बी निकालो, क्योंकि मेन एम क्या है, b को कैंसिल करना। हम b को अलग से नहीं निकालते हैं, हम पूरी y माइनस बी की वैल्यू निकाल लेते हैं और इस वैल्यू को निकाल करके इस इक्वेशन में रख दो, हट जाएगा। तो इसको सॉल्व करो, देखिए two y minus b into y dash is equal to minus का टू एक्स, तो यहाँ से y माइनस बी की वैल्यू क्या होगी, माइनस, तो टू टू कैंसिल हो गया ना, एक्स अपान वाई डैश। इस वैल्यू को उठा करके इक्वेशन नंबर वन में रख दो, putting this value, putting y minus b in equation one. अब आप कहेंगे हम तो b निकालेंगे, तो निकालो, आपको अगर यही करना है तो निकाल के रख दो, तो वो आएगा तो वही रिजल्ट ना, वन में रखते हैं हम, इसको हम यहाँ रख रहे हैं। क्या हो जाएगा ये, ये आएगा x square plus y minus b को क्या लिखेंगे, minus x upon y dash, minus x upon y dash का whole square is equal to nine. आपका कांस्टेंट भी हट गया, एक कांस्टेंट का एक बार डिफ्रेंशिएट किया और आपका काम भी बन गया। अब सॉल्व कर लो इसको, एक्स स्क्वायर प्लस ये आएगा x square upon y dash का square is equal to nine, इसको एलसीएम ले लो तो एक्स स्क्वायर वाई डैश का स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर और अपान वाई डैश उधर जाएगा नाइन वाई डैश का स्क्वायर, सबको एक तरफ ले आओ तो एक्स स्क्वायर ये आएगा d y by d x का होल स्क्वायर, इसको पहले लिख लो minus nine d y by d x का whole square plus x square is equal to zero. यही फॉर्मेट है, चाहो तो डी आर डी एक्स का होल स्क्वायर कॉमन ले लो, ब्रैकेट में एक्स स्क्वायर माइनस का नाइन लिख दो, वो भी एक तरीका हो सकता है, यानी इसको लिख दो x square minus nine into d y by d x का whole square plus x square is equal to zero. तो this is your differential equation. एक कांस्टेंट था और एक को हटाना, एक बार डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। एलेवेंथ क्वेश्चन कह रहा है कि एक, अ, सोल्यूशन दिया है y c one e to power x, c one e to power x plus c two e to power minus x, और कह रहा है कि which of the following differential equation this has the general solution. मतलब वो कौन सी Differential Equation है जिसका ये सोल्यूशन है। भाई नियम ये होता है कि इससे वो Differential Equation मिली और इसको डिफ्रेंशिएट करके मिली Differential Equation, उसको इंटीग्रेट करके ये मिला। तो कह रहे हैं कि भाई वो कौन सी Differential Equation है जिसका ये सोल्यूशन मिला। तो आपको साफ-साफ दिख रहा है कि भाई इट हैज टू कांस्टेंट, तो you have to differentiate two times, दो बार डिफ्रेंशिएट करो और सी वन सी टू को हटा दीजिए। कैसे हटेगा पता नहीं, इसको फिलहाल डिफ्रेंशिएट करो। Differentiating equation one with respect to x. तो इसका क्या होगा, y one is equal to c one e to power x, और चूंकि यहाँ माइनस है तो minus c two e to power minus x. एक बार डिफ्रेंशिएट कर दिया, again differentiating, again differentiating with respect to x, तो इसका हो जाएगा वाई टू, इसका करेंगे c one e to power x minus, और इसका फिर माइनस आएगा तो प्लस हो जाएगा c two e to power minus x. ध्यान से देखिए, दिस इज वाई, ठीक है, तो y two is equal to y या y two minus y is equal to zero, ये वाई टू है। तो वाई टू बोले तो देखिए जो वाई वन लिख रहे हैं ना, ये वाई डैश भी कर सकते हो, वो वाई वन वाई डैश कुछ भी लिख सकते हो, हम फिलहाल अच्छा लिखे जा रहे हैं। ये वाई डबल डैश है, ये वाई डबल डैश है, ये वाई डबल डैश है, यानी कि क्या बन गया, d two y by d x square minus y is equal to zero. अब देख लिया आपका कौन सा पार्ट सही है, तो एलेवेंथ का ये शायद बी पार्ट सही है, तो B is the correct option, ठीक है। तो this is the solution of eleventh question. अब नेक्स्ट कहा गया कि which of the following has the y is equal to x as a particular solution. चूंकि यहाँ पर दो प्रकार के सोल्यूशन हैं, एक जनरल सोल्यूशन होता है, एक पर्टिकुलर सोल्यूशन होता है। आपको इसके बारे में ज़्यादा जानकारी है भी नहीं और ना आपके सिलेबस में है। मैं बता देता हूँ। देखो y is equal to x किसका सोल्यूशन है। अब आप कहेंगे साहब इसमें कांस्टेंट तो है नहीं, जी हाँ नहीं है। जो Differential Equation इसकी कंडीशन को फॉलो करेगा, मतलब जिस Differential Equation में ये वैल्यू रखने के बाद वो सेटिस्फाई हो जाएगी, वो उसका ये सोल्यूशन है, बस। नहीं समझे? ये वैल्यू जिस Differential Equation को सेटिस्फाई कर देगी, तो मैं फिलहाल इसको दो बार डिफ्रेंशिएट करता हूँ। एक बार किया डिफ्रेंशिएशन तो वन आ गया, दोबारा डिफ्रेंशिएट किया तो ये जीरो आ गया, ठीक। अब इसके बाद तो हो नहीं सकता। अब आपका पहला पार्ट ये कह रहा है कि d two y by d x square, पहला पार्ट ये कह रहा है कि d two y by d x square minus x square d y by d x, x square d y by d x, ये लिखा है d y by d x और ये लिखा है d two y by d x square is equal to zero. तो minus x square d y by d x plus x y plus x y is equal to x. क्या y को x रखा जाए, d y by d x को वन लिखा जाए, d two y by d x square zero लिखा जाए, तो क्या ये वैल्यूज इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रही हैं? लिखता हूं, इसकी वैल्यू जीरो हो गई माइनस एक्स स्क्वायर, इसकी वैल्यू वन हो गई प्लस एक्स, इसकी वैल्यू एक्स हो गई इज इक्वल टू एक्स। तो ये तो आपका इधर आया x minus x square plus x square is equal to x, zero is equal to x, यानी ये लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल नहीं है, यानी ये इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, यानी कि ये इसका सोल्यूशन नहीं है। ये ध्यान रखिएगा, ये पर्टिकुलर सोल्यूशन है, सॉरी पर्टिकुलर है ना, पर्टिकुलर सोल्यूशन है। जनरल सोल्यूशन और पर्टिकुलर सोल्यूशन निकालने का तरीका दूसरा होता है, वो अभी आपके सिलेबस में नहीं है, इसलिए उसको हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं। हम केवल वैल्यू से सेटिस्फाई करा रहे हैं। चलिए, यानी कि फर्स्ट पार्ट का ये सोल्यूशन नहीं है, रब कर दो।
सेकेंड पार्ट को चेक कर लेते हैं। ये जो बी पार्ट इसका है, मतलब बी पार्ट क्या लिखा हुआ है इसमें, d two y by d x square plus x d y by d x, d two y by d x square plus x d y by d x plus x y is equal to x. तो कह रहे हैं कि ये जो आपकी वैल्यूज़ हैं ये इसको सेटिस्फाई कर रही हैं, चेक कर लो। इसकी वैल्यू जीरो प्लस एक्स, इसकी वैल्यू वन प्लस एक्स वाई की वैल्यू एक्स, तो ये एक्स के इक्वल तो आएगा नहीं। इसको सॉल्व करो, या एक्स प्लस एक्स स्क्वायर होगा, यानी ये भी एल एच एस और उस साइड में एक्स लिखा हुआ है, यानी L H S is not equal to left hand side, so this is not satisfying. इसका काम भी खत्म। थर्ड को देख लीजिएगा, थर्ड इक्वेशन क्या कह रहा है, सी पार्ट क्या कह रहा है, सी पार्ट कह रहा है कि d two y by d x square, d two y by d x square minus x is minus x square d y by d x, x square d y by d x plus x y zero है। इसको चेक करो, आपके यहाँ पर्टिकुलर सोल्यूशन नहीं है, वो आगे ग्रेजुएशन पढ़ाया जाएगा इसलिए उसको डिस्कस नहीं किया जा रहा है। इसकी value zero minus x square, इसकी वैल्यू वन प्लस एक्स वाई की वैल्यू एक्स, तो आएगा minus x square plus x square is equal to zero, zero is equal to zero. चूंकि ये वैल्यू इसको सेटिस्फाई कर रही है तो this is your correct answer. तो इस प्रकार से अब डी पार्ट चेक करने की जरूरत नहीं है, वहाँ भी चूंकि डी पार्ट लगभग बी पार्ट के इक्वल है तो वो सेटिस्फाई नहीं करेगा। तो दिस इज योर आंसर। तो this way I have completed this exercise. Next in the next video. Thank you.